Hello all, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की रीडिंग हम करेंगे, छोटी सी रीडिंग ही करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि KYA WO AAPSE PYAR KARTE HAIN। <laughs> ठीक है, आज की हमारी ये रीडिंग रहने वाली है। सो गाइस, आप लोग आ, मेरे साथ बने रहिएगा। देखेंगे हम आज शाम की रीडिंग। मैंने जैसा कि आपको कहा था कि मैं साढ़े सात बजे आपको एक रीडिंग दूंगी, तो ठीक साढ़े सात बज रहे हैं। तो मैंने सोचा कि चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं अब, ठीक है। तो आज की रीडिंग का टॉपिक मैंने आपको बता ही दिया कि KYA WO AAPSE PYAR KARTE HAIN, तो यही हमारा टॉपिक है, ठीक है ना। सो, हमेशा की तरह ये एक जनरल रीडिंग रहने वाली है, ठीक है। सो, वैसे ही लेना है आपको। Please universe guide me. So हमेशा की तरह ये एक जनरल रीडिंग है, तो जनरल रीडिंग के जैसे ही लेना है आपको। और जिनके साथ रीडिंग रेजोनेट करती है, प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। Please guide me. हमारे फैमिली मेम्बर में शामिल हो आप भी, जिन्होंने जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं, please guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनके पार्टनर उनसे प्यार करते हैं? Please guide me. Five of wands, hmm, please universe please guide me. और हाँ गाइज, आज आ, मैंने एक आ, जो है कम्युनिटी बॉक्स में एक पोस्ट अपलोड किया था, आप लोगों ने सबने देखा और सबने सपोर्ट भी किया, काफ़ी अच्छा लगा आप सबका सपोर्ट देख करके। आ, आप लोग का जो साथ है, इसी तरह अपना साथ बना के रखिए, अपना आशीर्वाद बना के रखिए और इसी तरह <laughs> मुझे प्यार करते रहिए और मेरी रीडिंग्स को देखा करिए, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह प्यारे प्यारे और अच्छे अच्छे रीडिंग्स लाया करूं हर रोज़। आप लोगों की वजह से ही आ, मैं रीडिंग कर पाती हूँ, चाहे आ, मैं किसी भी सिचुएशन में हूँ, लेकिन आ, एक हिम्मत मिलती है कि हाँ आ, मेरी फैमिली मेरे साथ है, तो इसलिए मैं रीडिंग कर पाती हूँ। <laughs> Please guide me, please universe please guide me. King of swords, okay, please universe please guide me, please please guide me, please universe please guide me. Knight of swords, okay, Aries Leo Sag है यहाँ पे, और जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस है, ठीक है। Please universe guide me.
Please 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 guide me. देखो आज इतने ज़्यादा कार्ड्स गिर रहे हैं ना, मैं आ, दो बार बैठी थी रीडिंग करने के लिए, लेकिन इतने ज़्यादा कार्ड्स गिर जा रहे थे कि मुझे समेटना मुश्किल हो जाना था। देखो फिर कार्ड निकल के आ गए। <laughs> यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स है, ठीक है, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, please universe please guide me, please please guide me, please guide me. Okay, ten of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn again. So यहाँ पे आ, मुझे क्या कार्ड्स बता रहे हैं, यहाँ पे बॉटम ऑफ the deck है नाइन ऑफ वैंड्स का कार्ड। सो साइन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन और आपके बीच, ठीक है, बहुत ज़्यादा आर्गूमेंट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, और अभी फ़िलहाल कुछ टाइम पहले भी हुआ होगा या अभी सेपरेशन टाइम चल रहा है तो आपके पर्सन के साथ आपका जो है ना कनेक्शन सही नहीं चल रहा है। यानी कि सेपरेशन तो है ही, उसके बाद भी कभी अगर बात भी हो जाती है ना तो वही लड़ाई झगड़े गुस्सा है ना, यही मुझे यहाँ पे आज की रीडिंग में ये दिख रहा है। फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड, ठीक है, क्लियर बता रहा है कि आपके पर्सन के साथ आपके झगड़े होते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है, और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है किंग ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, ठीक है। किंग ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि आपके पर्सन अपनी फीलिंग को नहीं दिखाते हैं, एकदम शो नहीं करते हैं, एकदम ईगो वाले पर्सन है, इसलिए जो है ना आपको ऐसा लगता है कि मेरा पार्टनर मुझसे प्यार ही नहीं करता, मेरे लिए कोई फीलिंग्स ही नहीं है इसके दिल में, है ना। क्योंकि ये जो पर्सन है ना हमेशा जो है कह सकते हैं कि अपना फ़ायदा है ना, अपना फ़ायदा, यानी कि कहे तो किसी चीज़ पे अगर इन्होंने आँख जमा दिया है ना, कहते हैं ना कि निशाना साध दिया तो वो निशाना चूकने वाला है नहीं, ऐसे हैं आपके पर्सन। इसीलिए आपको कन्फ्यूज़न हो जाता है कि ये पर्सन मुझसे प्यार करता भी है कि नहीं करता है, क्योंकि इनके माइंड में क्या चलता है ये कोई नहीं समझ सकता, ठीक है। और इसीलिए इसीलिए आपके पर्सन और आपको लगता है कि नहीं प्यार नहीं है और कोई रिस्पेक्ट नहीं है, है ना। तो यहाँ पे ऐसा फील होता है आपको, जो कि मुझे कार्ड्स में ऐसी ही फीलिंग बता भी रहा है कि आपके पर्सन अकड़ू बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पर्सन मुझे लगता है कि अभी भी आप दोनों का रिलेशनशिप काफ़ी ख़राब चल रहा है। देखो ये नाइन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, यहाँ पे कोई ऐसा पर्सन है जिसके माइंड में, जिसके दिल में एक डर है, ठीक है, इस रिलेशनशिप के खोने का डर है, या फिर कहे तो इस रिलेशनशिप के जो है ना एकदम से लगता है ना कभी-कभी कि कभी ये पर्सन मुझसे अपनी फीलिंग को शेयर ही नहीं करेगा। आपको ऐसा लगता है ना कि कभी ये मुझसे अपनी फीलिंग को शेयर ही नहीं करेगा, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं एक डर है अभी भी कि ये पर्सन मुझसे प्यार करता भी है कि नहीं करता है, कुछ खुल के बोलता भी नहीं है, मैं क्या करूँ, है ना। <laughs> तो परेशान रहते हो यहाँ पे, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन और आपके रिलेशन का जो है ना यहाँ पे बस गुस्सा है और कुछ नहीं है, गुस्सा है। गुस्से को अगर कंट्रोल कर लिया जाए, यानी कि ये पांचों में से कोई एक, यानी कि आप दोनों में से कोई एक शांत हो जाए ना, तो यहाँ पे ये गुस्सा, ये झगड़े, ये सब ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे दोनों ही शांत नहीं होते हैं, दोनों ही एक दूसरे को थोड़ा जो है ना बैलेंस नहीं कर पाते हैं, इसलिए यहाँ पे दोनों में झगड़े होते हैं। और यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि आपके पर्सन डिसीज़न लेना चाहते हैं, ठीक है। आपसे प्यार करते हैं, नहीं करते हैं, कमिटमेंट देना चाहते हैं, नहीं देना चाहते हैं, ये डिसीज़न लेना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे इनका माइंड जो है ना यही चल रहा है कि मुझे डिसीज़न लेना है, मुझे कुछ तो करना है, मुझे डिसीज़न लेना ही है, सो डिसीज़न लेना है, ठीक है ना। तो यहाँ मुझे ये दिख रहा है और ये पर्सन डिसीज़न लेना भी चाहते हैं, मतलब कि कहें तो आपको क्लियर बताना चाहते हैं, ये क्लियर कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, ठीक है। आप आ, के लिए ये क्या फील करते हैं, क्या नहीं फील करते हैं, मतलब इस रिलेशनशिप का आगे फ्यूचर है अभी कि नहीं है, ये पर्सन आपको क्लियर बताना चाहते हैं। इसीलिए ये पर्सन जो है ना आपसे न्यू बिगनिंग चाहते हैं, ठीक है। यानी कि कहें तो आप इनसे बातें नहीं कर रहे हो तो ये पर्सन आपसे बातें भी करना चाहते हैं, अपनी फीलिंग को शेयर भी करना चाहते हैं, आपकी फीलिंग्स को समझना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन हमेशा ही हमेशा ही चाहते हैं क्या आपके साथ रहना, ठीक है। यहाँ पे न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं क्योंकि टेन ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड है। मुझे लगता है कि अभी जो है आपसे बात नहीं हो रही है कुछ लोगों की, तो यहाँ पे फैमिली इशू भी हो सकते हैं क्योंकि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट भी है यहाँ पे। लेकिन जहाँ तक मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि हाँ आपके पर्सन से आपकी जो है ना आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, क्योंकि ये मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन आपके साथ आना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ यही दिख रहा है। चलो और देखते हैं कार्ड्स में, ठीक है। Please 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 universe please guide me, please universe please guide me, please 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 guide me, please guide me. <laughs> Six of cups, क्या आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं? Six of cups, please universe guide me, please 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 guide me. सोच रहे होगे ना कि दी इतना हंस क्यों रही हैं, है ना। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड आया है guys, six of cups, wow, बहुत ही खूबसूरत सा कार्ड है ये। Please please universe please guide me, okay, please universe please guide me.
Two of swords. Hmm, ला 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 ला। यहाँ पे मैं कार्ड नहीं लूँगी क्योंकि यहाँ पे टू कार्ड्स हैं और मैंने एक कार्ड देख लिया था इसलिए मैंने कार्ड नहीं लिया, ठीक है। फाइव ऑफ वैंड्स देख लो, यहाँ पे भी फाइव ऑफ वैंड्स, यहाँ पे भी फाइव ऑफ वैंड्स, दोनों ही डेक से five of wands. Hmm, please guide me last card, the empress. Wow, <laughs> last card और फर्स्ट कार्ड, बहुत ही खूबसूरत कार्ड। यहाँ पे पेज ऑफ कप्स का कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस क्या दिख रहा है मुझे, यहाँ पे आपके पर्सन के साथ आपका कनेक्शन मुझे दिख रहा है। Kya wo aapse pyar karte hain? तो देखो गाइज, मैं अगेन कहूँगी कि आपके पर्सन को ऐसा फील होता है, देखो प्यार करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन पहले अपने रिलेशनशिप के फ्यूचर के बारे में ये पर्सन सोच रहे हैं और इनको ऐसा लग रहा है ना कि हम दोनों के रिलेशनशिप का शायद फ्यूचर नहीं बन पाएगा क्योंकि यहाँ पे फैमिली इशू है, झगड़े हो सकते हैं, हम दोनों की फैमिली राज़ी नहीं हो सकती है हम दोनों के रिलेशनशिप के लिए। और यहाँ पे यही ये सब सोच करके आपके पर्सन परेशान हो जा रहे हैं, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए ना तो आपके पर्सन, आपके पर्सन का मुझे ये दिख रहा है कि फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है, ये पर्सन को डिसाइड नहीं हो पा रहा है कि मैं प्यार करता हूँ कि नहीं करता हूँ, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो मैंने पहले भी कहा कि ये डिसीज़न लेना चाहते हैं जिसमें इनको कन्फ्यूज़न हो रही है। अगेन मेरे पास वही कार्ड आया है, डिसीज़न लेना चाहते हैं लेकिन इनको क्लियर कुछ पता नहीं चल रहा है। जैसे होता है ना कि हाँ हमें चीज़ें क्लियर होती हैं तो हमें डिसीज़न भी लेना आसान होता है, लेकिन आपके पर्सन को यहाँ पे क्लियर नहीं है चीज़ें, जिसकी वजह से यहाँ पे इस पर्सन को बहुत मुश्किल हो रहा है चीज़ों को समझना, ठीक है। The hangman का भी कार्ड है मेरे पास। The hangman का कार्ड मुझे क्लियर बता रहा है कि आपके पर्सन के साथ आपका कनेक्शन जो है यहाँ पे देखो लव है, आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं क्योंकि सिक्स ऑफ कप्स है, the empress का कार्ड है, ठीक है ना। आपके पर्सन आपसे प्यार बहुत करते हैं, लेकिन क्या है कि ये एक्सेप्ट करने से डरते हैं, आपको एक्सेप्ट करने से डरते हैं, जो सिचुएशन चल रही है उसको एक्सेप्ट करने से डरते हैं ये पर्सन। तो मुझे यहाँ पे बेसिक चीज़ जो है ना, यहाँ पे एक डर दिख रहा है, डर है आप में भी है, आपके पर्सन में भी है। तो यहाँ पे अगर डर को ख़त्म किया जाए तो इस रिलेशनशिप का कुछ हो सकता है <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन खुद बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, है ना।
हालांकि ये पर्सन आपको प्रपोज़ल भी देना चाहते हैं, एक्सेप्ट करना चाहते हैं आपका, अगर आप प्रपोज़ करना चाहते हो तो। और आप, आपके पर्सन, मुझे लगता है जहाँ तक कि आपके पर्सन ही आपको प्रपोज़ल देना चाहते हैं, ठीक है। तो प्रपोज़ल का आप लोग वेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे तो दिख रहा है कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं, ठीक है। द एम्प्रेस की एनर्जी है, प्यार है, लव, रिस्पेक्ट, एवरीथिंग है, ठीक है। आपके पर्सन हर एक, मतलब आपको उस तरह देखते हैं ना कि हाँ ये मेरी है या ये मेरा है, तो बस है, है ना। तो बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जी है। पेज ऑफ कप्स का भी कार्ड है मेरे पास, बॉटम ऑफ द डेक, जो कि मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन आपसे मिलने के लिए, आपसे बात करने के लिए जो है ना ये बेचैन है, या कहें तो इनकी एनर्जी ऐसी है कि इनको बेचैनी जैसी महसूस होती है, ठीक है। एक होता है ना कि हाँ हम अपने पार्टनर से बात नहीं करते हैं तो हमारा दिल ही कहीं नहीं लगता है ना। लगता है क्या आपका दिल? नहीं लगता ना, मुझे पता है नहीं लगेगा <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन के साथ जो है ना आपका कनेक्शन मुझे कुछ इस कदर इस तरह दिख रहा है, ठीक है। ओके, सो चलो और कार्ड्स देखते हैं। Please guide me, please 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 guide me. Hmm, manifestation, आपको इस कदर चाहते हैं कि आपके लिए मैनिफेस्टेशन तक कर रहे हैं ये पर्सन, ठीक है ना। सोलमेट्स, ओके। तो यहाँ पे आपके पर्सन आपसे बेहद प्रेम करते हैं, वो आपको बेहद चाहते हैं और उनको ऐसा भी फील होता है आपके साथ कि आप, आप जो हो उनके सोलमेट हो और आप के साथ जो है ना इनकी ज़िंदगी कहते हैं ना कि मुकम्मल हो जाएगी, है ना, बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी। अगर आप इनके साथ आ गए तो इनकी ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी। आपके पर्सन को ऐसा फील होता है, ऐसा लगता है, ठीक है। तो मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन आपको सोलमेट मानते हैं। एक कहते हैं ना कि एक ही दिल के तार, है ना, <laughs> दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके, है ना। तो आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं ठीक, ठीक उसी तरह जैसे कि आप उनसे प्यार करते हो, ठीक है। तो गाइज रीडिंग हम छोटी ही करने वाले थे और यहीं पे रीडिंग को हम ख़त्म करते हैं। सो आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी, अच्छी भी लगी होगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।